हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि भारत के प्रधानमंत्री शास्त्री जी पाकिस्तान के साथ शांति समझौते के लिए ताशकंद जाते हैं और वहां उनकी हार्ट अटैक से मृत्यु हो जाती है। तत्कालीन भारतीय सरकार कहती है कि शास्त्री जी की मौत प्राकृतिक थी। अब सवाल यह आता है कि अगर शास्त्री जी की मौत हार्ट अटैक से हुई थी तो उनका शरीर नीला क्यों पड़ गया था? आखिर क्यों तत्कालीन भारतीय सरकार ने शास्त्री जी के परिवार के कहने के बावजूद शास्त्री जी का पोस्टमार्टम नहीं करवाया? कुछ लोगों का कहना है कि सत्ता की भूख के कारण शास्त्री जी की हत्या की गई थी। हम अपनी आज के वीडियो में बताएंगे कि आखिर शास्त्री जी के मौत से किसका फायदा हुआ। 11 जनवरी 1966 को शास्त्री जी की हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई और उनके पार्थिव शरीर को भारत भेज दिया गया। उस समय की इंदिरा गांधी सरकार ने शास्त्री जी की इस संदेहास्पद मौत की जांच करवाने से मना कर दिया था। फिर वर्ष 1977 में जब कांग्रेस केंद्र की सत्ता से बाहर हुई तब शास्त्री जी की रहस्यमयी मौत की जांच के लिए राजनारायण कमेटी का गठन हुआ था, जिसने शास्त्री जी की मृत्यु के दो गवाहों को संसद में पेश होने के लिए कहा था। एक शास्त्री जी के निजी डॉक्टर आर एन चौक थे जो शास्त्री जी की मौत से संबंधित कुछ रहस्यों को तथ्य सहित बताना चाहते थे और दूसरे गवाह शास्त्री जी के निजी नौकर रामनाथ थे। सबूतों को जमा करने से पहले रामनाथ ने शास्त्री जी के परिवार से कहा था कि आज वह शास्त्री जी की मौत से संबंधित सारे रहस्यों पर से पर्दा उठा देंगे। संसद जाने के रास्ते में रामनाथ को एक ट्रक ने टक्कर मार दिया जिसमें उनकी याददाश्त चली गई। डॉक्टर आर एन चौक के साथ भी ऐसा ही हादसा हुआ था जिसमें परिवार सहित उनकी मौत हो गई थी। इतना ही नहीं, इंदिरा गांधी द्वारा लगाई गई इमरजेंसी के दौर में राजनारायण कमेटी की सारी रिपोर्ट्स भी गायब हो गए। लेकिन कोई आखिर शास्त्री जी के हत्या क्यों करेगा? इसका सिर्फ एक ही जवाब हो सकता है और वह है सत्ता। शास्त्री जी के मृत्यु के बाद इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी थी। कहा जाता है कि इंदिरा गांधी की मदद से केजीबी ने शास्त्री जी को मारा था। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार इस काम के लिए केजीबी ने इंदिरा गांधी को सूटकेस भर के पैसे दिए थे। इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्री बनने के बाद भारत के 10% मंत्री केजीबी के सदस्य थे और भारत की 40% मीडिया केजीबी की कठपुतली थी। कांग्रेस ने शास्त्री जी के सारे अच्छे कामों को छुपा दिया और चारों तरफ नेहरू गांधी की ख्याति फैला दी। इतना सब कुछ जानने के बाद आपको क्या लगता है, क्या शास्त्री जी की मौत प्राकृतिक थी या फिर उनकी हत्या की गई थी? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।